देव भूमी उत्राखन जब भी देश सेवा और समाज सेवा की बात होती है तो दून डिफेंस करियर पॉइंट का नाम सबसे पहले आता है डीटी चिपी से हर साल नसिर बड़ी संख्या में युवाज देश सेवा के लिए चुने जाते हैं बलकि समाज सेवा और रक्टदान में भी इस संस्थान के युवाओं का नाम सबसे आके रहता है डीडी सीपी में युआओं के शेक्षिक विकास के साथ साथ शारीरिक और मानसिक विकास पर भी ध्यान दिया जाता है हर साथ डीडी सीपी के छात्रों के लिए संसान द्वारा विशेशक ये चिकित सकों के सयोग से हेल्थ कैम्प लगाया जाता है जिसमें छात्रों की आखों, ब्लड शुकर, ECG, खून, दातों, नसों, नाक कान कले के साथ ही अन्य जरूरी जाचे भी की जाती है इन जाचों का लाद यह होता है कि सेना में भरती होने वाले युवा पहले से ही अपने शरीर पर थ्यान देते हैं और जब सेना में भरती होने के लिए मेडिकल टेस्ट होता है तो युवा फिट रहते हैं इसके साथ ही युवाओं को रक्तदान के लिए प्रेरित किया जाता है हर साल की तरह इस साल भी दून डिफेंस केरियर पॉइंट में हेल्थ कैंप और रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया इस मौके पर बड़ी संख्या में सेना की तयारी में लगे छात्रों ने रक्तदान किया और अन्य युवाओं के साथ ही आम जन्ता से अपील करते हुए कहा कि रक्त का कत्रा कत्रा देश के काम आये हम सब की यही इच्छा है यहाँ पर डिडी सीपी में आज रक्तदान का शिविर लगा हुआ है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैंने अपना रक्तदान किया है और वो किसी ऐसे के काम आएगा जिसे उसकी जरूत है सबसे इससे और भी फाइदे हैं रक्तदान करने के यहाँ पर सिविर लगा हुआ है इससे हम अपना हेल्ट चेक अप भी करवा सकते हैं है और बहुत अच्छा लग रहा है अगर कोई बीमारी हुई तो हेल्ट चेक अप में यह पता चल जाएगा पहले से ही कि हमें क्या बीमारी है सर रक्तदान से देकर देखिए सबसे बड़ी यह बात है कि अगर किसी की जिन्दिकों में अपने एक एक बूंत बलड दे रहे हैं तो यह जान लीजिए हमें सबसे बड़ी खुशी हो दिए उसकी जान तो बच रही है अगर हमारे पास 13.6 से लेकर 14.6 हो जा रहे है तो उसमें कोई बुड़ाई नहीं है एक पॉंट दो पॉंट दे दो अभे अभी यह जान लीजिए कि हमारे पास सर्टिपिकर दे रहे हैं बलड डी होटे के लिए कभी हमें अभी उसकी नीट पढ़ गई सरू तो देख आग यहां के टीचर्स सभी फेकल्टी सभी बहुत अच्छे हैं और आग यहां पर रक्तदान के लिए लॉइंस क्लब आया हुआ है भी बहुत अच्छा लग रहा है मेडिकल केंप लागा हुआ है हमने यहां पर रक्तदान किया है बहुत अच्छा लग रहा है कि अगर हमारे र जिदानसवाक शेत्र से बीचीपी के विधायक खजानदास ने किया। दीप प्रजोलन के साथ कारक्रम की शुरुआत हुई। स्वास शिविर में महंत इंद्रेश अस्पताल के विशेशके डॉक्टरों की टीम ने दून डिफेंस केरियर पॉइंट के समस्ष चात्रों के साथ ही बड़ी संख्या में पहुँचे इस्थाने लोगों की आखों, बलड शुकर, ECG और अन्य चांचें पूरी तरह से इस मौके पर विधायक खजानदास ने टीडी सीपी के छात्रों को देश सेवा के साथ ही समाज सेवा की भी शबत दिलाई, संस्थान के सभी सरस्यों को इस सफल आयोजन के लिए शुबकामनाय देते हो उन्होंने कहा कि टीडी सीपी के निदेशक जेपी नौट्याल का दे तो आज के युवाओं के मन में देश भक्ती के साथ ही समाज सेवा की अलग जगा रहे हैं और आगे भी जिस तरह का एक सरहनिय कदम नौट्याल जी के दौरा जो किया जा रहा है चाए छोटा आयुजन हो चाए बड़ा आयुजन हो जिस तरह से आप एक प्रणा दे रहे हैं बच्चों के लिए भी और स्वास्ते लाब भी मिल रहा है यह बहुत बड़ी बार स्वास्त और रग्तदान शिवर में डीडी सीपी के सबी छात्रों के अलावा इस्थाने तीन सो पच्चपन पुरुष महिलाएं और बच्चों ने अपने स्वास्त का परिक्षण करवाया स्वास्त शिवर में आखों की समस्या को लेकर पहुँचे इस्थाने लोग का फ्री लेंस सुईधा के साथ निशल कॉपरेशन तेहरादून के प्रतिष्ठिक श्री महंत इंदरेश अस्पताल में किया जाएगा शिवर में रग्तदान और जाने के बाद नेतरदान का संकल प्रफी लिया गया दून डिफेंस केरियर पॉइंट के चात्रों ने जहां रग्तदान में बढ़ चड़कर हिस्सा लिया वहीं इस्थाने लोग पे रग्तदान पोत्साहित दिखाए दिये पीचेपी मंडल अध्यक्ष विशाल गुपता ने संस्थान के सामाजिक कारेयों की जमकर प्रशन साकी प्रफेंस केरियर पॉइंट जो नोट्याल जी दुवारा संचलिता है अब और लंबे समय से इसको संचालित कर रहे है क्योंकि इनका मकसद इनका मिसन और इनका लक्स एक ही है कि देश की सीमा पे जो हमारे होनार युवा देश के क्योंकि हिंदुस्तान युवा परदान देश है और स्वामे विवेका नंग के अनुआई के रूप में हम उनकी एक ही वचन हमें जान रखना चाहिए उठो जागो लक्स प्राप्ति की और बढ़ो जब तक हम अपनी लाइफ में लक्स को तेह नहीं करेगे तो हमारा मिसन अधूरा रहे गा और दून डिफेंस एकैनमी इस मिसन को पूरा कराने में सहयोग करता है, सहभाग करता है और उनको गाइडलाइं करता है उनको ज्यान देता है और ज्यान देकर वो गुनर देता है कि देश के लिए अंदर रहे कर जो जज़वा आपके अंदर आएना चाहिए सीमा पे अपने सहिनिकों के लिए क्योंकि सेना में जाना हर व्यक्ति की कल्पना तो हो सकती है देकि संकल्प नहीं हो सकता और जो व्यक्ति संकल्प लेता है वो ही तरक्की करता है और सीमा पे डढ़ कर अपने देश की रख्षा करता है दून डिफेंस केरियर पॉइंट द्वारा आयुजित के स्वास्त एवं रख्तदान शिवर को लॉयंस क्लब सेंटेनियल, लॉयंस क्लब दून वैली और पॉलिकेट स्कूल के द्वारा विशेश सहयोग मिला इस मौके पर मौजूद लॉयंस क्लब के सरसों ने दून डिफेंस केरियर पॉइंट के डारेक्टर एवं लॉयंस क्लब के वरिश सरसे जेपी नौट्याल को उनके समाजिक कार्शों के लिए पढ़ाए दी डीटी सीपी के निदेशक जेपी नौट्याल ने स्वास्त एउम रक्तान शिवर में पहुँचे सभी गणमाने लोगों का धन्यवाद अदा किया साथ यह ने कहा कि उनका पूरा जीवत देश और समाज सेवा के लिए समर्पित है दून डिफेंस करियर पॉइंट में जो यह स्वास्ते केम्प लगा है इसका लाब हमारे हर बच्चे ने लिया है और हम लोग समाजिक कारियों के छेतर में यह एक कड़ी रहती है कि हमारे बच्चे के साथ साथ छेतर की जितनी भी जनता है वो स्वास्ते का लाब ले पाए और जो गरीब तबके के लोग हैं जो परपर तरीके से नई एफोर्ट कर पाते हैं उनके लिए सारी बेवस्ताइं यहां पर की जाती है और दून डिफेंस करियर पॉइंट स्वास्ते के साथ साथ समाजी एक छेतर में जब भी भी कहीं जरूरत पड़ती है तो हमारा युवाबर्ग या हमारा चातर कंदे से कंदे मिलाकर देश के हर एक्टिविटी में अपना पाटिशिपेशन करता है और देश हमारे लिए सर पाटिश रहता है उन लोगों पर जो देश सेवा और जनहित को अपना करतव्य और धर्म समझते हैं निस्वार्थ भाव से हमेशा देश सेवा और समाजिक कार्यों के लिए आके रहते हैं डीडी सीपी के निदेशक जेपी नौड्यान ने छातरों के अंदर जो देश सेवा और समाज सेवा की अलख जगाई है उम्मीद है उससे एक दिन पूरा देश रौशन होगा जय हिन्द थल सेना जल सेना नौ सेना में अतिकारी बनने का सुलहरा आफसर आपके सपनों को पंक देने के लिए दून डिफेंस केरियर पॉइंट का नाम ही काफी है गीडी सीपी उत्तर भारत बेरा दून का आगरेनी संस्थान है पिछले छे सालों में 84% सेफलतम परिणाम देने वाला एक मात्र संस्थान गीडी सीपी से अपनी सपनों को साकार करने के लिए संपर्क करें